Hello friends, welcome to skill knowledge. दोस्तों, आप computer और लैपटॉप तो बहुत Use करते होंगे और आपको कंट्रोल प्लस सी और कंट्रोल प्लस we मतलब Copy और पेस्ट करना भी मालूम होगा। लेकिन दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको Copy और पेस्ट करने के बिल्कुल नई कुछ ऐसी शॉर्टकट की बताएंगे जो अभी तक शायद आप नहीं जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं गुफरान टाइपिस्ट, आप देख रहे हैं Skillknowledge. दोस्तों, Copy और पेस्ट करने की कुछ नई शॉर्टकट की हमने आपके लिए फाइंड किया है जो अभी हम आपको स्क्रीन पर दिखाएंगे। तो देखिए स्क्रीन पर, जैसे हम MS Word open करते हैं, फिर कोई एक वर्ड टाइप किया। अब दोस्तों, इसको Copy करने के लिए आप कंट्रोल प्लस सी से करते होंगे और हमने जो शॉर्टकट की फाइंड किया है वो है कंट्रोल प्लस इंसर्ट, यानी कि आप इस वर्ड को सिलेक्ट कर लीजिए, फिर कंट्रोल प्लस इंसर्ट यानी कि कंट्रोल दबाइए और साथ में इंसर्ट की दबा दीजिए, फिर कंट्रोल छोड़ दीजिए तो आपका ये वर्ड Copy हो जाएगा। अब दोस्तों, आप कंट्रोल प्लस we से नहीं बल्कि सिर्फ इंसर्ट की दबा दीजिए तो आपका मैटर पेस्ट हो जाएगा, जैसा कि आपके सामने है। अब चलिए computer में एक और चीज़ हम आपको बता दें, जैसे आप MS Excel open करिए, फिर किसी भी कॉलम में कुछ भी टाइप करिए, जैसे हमने दिल्ली टाइप किया। अब इस पर आप कर्सर रखिए और कंट्रोल प्लस इंसर्ट मतलब कंट्रोल इंसर्ट से इसको Copy कर लीजिए। फिर पेस्ट करने के लिए आपको सिर्फ इंटर दबा देना है, जो आप देख रहे हैं। दोस्तों, एक बात याद रखिए, MS Excel पर कंट्रोल प्लस इंसर्ट से Copy कर लेते हैं और इंटर दबाने से पेस्ट हो जाता है, और MS Word पे Copy करने के बाद इंसर्ट से पेस्ट हो जाता है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हम भूल जाएंगे तो ये शॉर्टकट की आप नोट कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम आपको computer में एक चीज़ और बता दें जो computer सेंटर पर भी नहीं मालूम हो पाती। जैसे हमने कोई भी फोल्डर या फाइल ओपन किया, देखते रहिए स्क्रीन पर। अगर अब आप यहाँ पर विंडो प्लस राइट एरो का Use करेंगे तो ये फोल्डर राइट साइड में शिफ्ट हो जाएगा जो आपके सामने है। और अगर विंडो प्लस लेफ्ट एरो का Use करेंगे तो ये फोल्डर लेफ्ट साइड में शिफ्ट हो जाएगा। और अगर विंडो प्लस अप एरो का Use करेंगे तो ये फोल्डर Maximize मतलब फुल स्क्रीन पर हो जाएगा।
और विंडो प्लस डाउन एरो का Use करने पर Minimize भी हो जाएगा, जैसा कि आप देख रहे हैं। दोस्तों, अगर आपको कोई प्रॉब्लम या कुछ कंफ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। और अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो Like, शेयर और सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा, क्योंकि हम आपके लिए इस तरह की बहुत सारी नई नई शॉर्टकट की लाते रहते हैं। Thank you.